नमस्कार दोस्तों स्वागर आप सभी का तिकिराच यूट्यूब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि केसे आप अपने रिट्मी एमाई ट्री पर कॉल माइक प्रॉब्लेम फिक्स केसे कर सकते यह दि दोस्तों आपको भी ठीक है आपके किस वज़र से हो सकते और कैसे करके आप इसको फिक्स कर सकते आज के इस वीडियो पर मैं आपको इसी के रिलेटेट में सॉलूइशन बताने वाला हो वीडियो को शुरू से लेकर आन तक देखे जो कुछ भी रिजन्स हो सकते उसको जानिये और दोस्तों जो भी आपका प्रॉब्लिम डेफिनेटली सॉल्फ हो जाएगा ठीक है तो वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकोन को क्लिक जरू करें यही आप ओनलाइन से पेसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो दोस्तों यहाँ पर आप जो है चैक कीजिए आपका नेट्रोक कनेक्शन क्यूंकि दोस्तों कई बार नेट्रोक कनेक्शन के माईक इशू हो जाते आप ही एप फिर एक दूसरे के आवास सुना ही नहीं पाते तो दोस्तों यह ज्दिया आपके घर-पे ठीक है दो फोन हैं तो आप अपने फॉन से किसी दूसरे चेक करके देख है तुम अठीय से आप का माइक है यहाने कि नेट額 का इशू है जो भी एर्या में आ अप कॉल कर रहे है उस एर्या का नेट royal खराम हो सकते तो उसके वज़े से यह problem कर रहा है लेकिन घर के घर में call करने की बार भी ठीक है घर के phone पर ही call करने की बार भी same problem है माइक का issue है तो हो सकते है या पर software का problem हो या फिर hardware का ठीक है दोनों में से कोई भी problem हो सकते हैं तो चलिए video शूरू करते हैं और solution देखते हैं तो दोस्तो सबसे पहले तो आपको करना किया है आपको device एक बार restart करके check करना होगा ठीक है कभी कभी restart से fix हो जाते हैं कभी कभी नहीं होते तो क्योंना एक बार restart करके देखे basic solution से हम सुरू करते हैं तो basic तरीका में आपको बता रहा हूं ठीक है restart करने के बाद भी same है तो दोस् आपको scroll down करके नीचे जो है आना है एपस पर उसके बाद जाए मेनेच एप पर तो मेनेच एब इंस्टोले ब्यादो फिर एब मेनेच्मेंट आपको मिल जाएगा उसके बाद जाए फोन सर्वेस पर और फोर्स तॉप करके इसको ok कीजिए ठीक है कई बार फोन सेटिक्स मे जाके reset wifi जो mobile network आपको दिखाई दे रहा है उसमें क्लिक करना है reset setting पर क्लिक करके phone password भर देना है और ok करते हुए reset कर देना है ठीक है तो यह करने के बाद दोस्तों आप जो है device को एक बार restart कर लिजिए उसके बाद दोस्तों चेक कीजिए आपका mic problem solve हो चुका होगा ठीक है इ यदि आभी भी same problem आ रहा है तो दोस्तों जाए आपने phone के setting पर additional setting को open करें और call speaker I mean clear speaker का जो option है उसमें क्लिक कीजिए उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर जो button दिखाई दरे clear speaker का उसको एक बार on कर दीजिए और आपना जो volume है उसको increase कीजिए ठीक है increase यानि आपको जो अच्रव अगरे से कोई भी problem create होते हैं तो दोस्तों उसको fix कर देते क्योंकि दोस्तों यहाँ से loud voice निकलेगा 30 seconds के लिए तो उससे काम बन जाएगा ठीक है दो तीन बार आप कर सकते हैं दिन में तो इससे क्या होगा आपका speaker जोए वह clear रहेगा यहाँ पर ठीक है तो इस प और about phone पर जाके update पर click करना है software को update कर देना है software update करने के बाद दोस्तों check करे problem solve हो जाएगा ठीक है by any chance software update करने के बाद solve नहीं होते problem तो आपको यहाँ पर hardware का issue है आपको technician के पास जाना होगा phone के mic को change करना होगा और उसके बाद ही दोस्तों आपका जो problem है वो solve होगा ठीक है तो आपको पूरा solution यहाँ पर step by step करना है ताकि आपको जो mic का issue है वो fix हो सके तो आज के इस वीडियो पर दोस्तों बस इतना ही उमीद करते हैं वीडियो आपको पसने होगा और इसके related पर आपको कोई भी problem कोई भी issue है दुबारा से तो आप हमें comment section पर भी बता सकते हैं तो